नमस्कार, रिद्वैनी वाद भाग चुम्मालिस अपने आत्मसाक्षकार उपरवाद करता था 22 साइट्यमा एक कथा आवेजे कि जारे सिद्धार्थने बुद्ध्वत्व प्राप्त थेऊ त्यारे तेवो निर्वलक्यल्प समाधिमा उत्री जाईजे अने तेवो साथ दिवस सुधी समाधिमा ती बहार आओता न थी दर्मैन, इंद्र साथे केटलाई देव देवताओ तेमना दर्शन आवेचे आने प्रार्थना करेशे कि तमे आवे समाधिमा ती बहार आओ आने तमे शू जानिँ ते आमने जणा बुद्ध केशे कि आवे बोलवा वालू मारा मा कोई रहुर्ट नसी तारे कोण बोल से अने कोण समझ से अहम नो संपूर न विलाई थेगी औशे वड़ी मे जे जोयू अनुभयू मने जेनो साक्षात कर थेओ ते केविरी तमने समझाओ तीनी मने सम्झाण नथी पड़ी अने तमे ए वात समझ्चोपन के विली दे खरे खर समाधी मा आनन नो जे अनुभव थाई छे शांती नो जे एसास थाई छे अने मुक्ती नी जे प्रसनता वरताई छे ते सिडी सिडी वर्णवी शकाए तेम होती नथी कही शकाती नथी समाधी न उपलब दी सत्यनो साक्षात कार ए शब्दा तीत होई छे स्रीमत राच चंद्र एमने एक वार किटलाक जिद्नियास विद्धार चे उने पूछू कि तमारा एक हात मा घी छे आने बीजा मा शास अने तमने ठोकर वागे तो तमे शू साचाओ चो बदाय जवाँ प्यो कि घी काराण ए वदारे किमती चे ए उज एक तरफ संसा धर्म चे आने बीजी तरफ देह धर्म चे तो एमने थी वदारे शू किमती बन्नेव महत वना चे संसा धर्म चे रखाए तो आत्मधर्म चे रखाए मानवी ये संसार आने देहने वदारे साचवाना बदले परमतत्वाने आत्माने साचवानों वदारे प्रहतन करवो जूए पन दुनिया मा आना थी उन्दू थाये चे बराबन्य झाल झाल